अब हम ये देखते हैं, हमने ये देखा कि बल्ब जो है वो तभी जल सकता है जब बैट, बैटरी जो है वो हमारे सेल में, वो हमारे आ, साथ में लगी हुई हो। अगर बैटरी नहीं लगी होगी तो बल्ब नहीं जलेगा। जो बैटरी के अंदर काम होता है, यानी कि जो EMF है जो अंदर काम कर रहा है बैटरी के अंदर, जो चार्जेस को अलग कर रहा है, वो बैटरी के बाहर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या पोटेंशियल डिफरेंस की तरह हमको मिलता है। और वो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या पोटेंशियल डिफरेंस जो बैटरी के बाहर हमको मिलता है उसकी मदद से ही हम काम कर पाते हैं। इसकी यूनिट वोल्ट होती है जो कि हम पहले ही देख चुके हैं। दूसरी चीज़ जो हमने देखी वो ये था कि जैसे ही इलेक्ट हम बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल को बल्ब के साथ में जोड़ते हैं, वैसे ही करंट का प्रवाह जो है स्टार्ट हो जाता है, करंट उसके अंदर से बहने लग जाता है। ये करंट जो बहता है ये कन्वेंशनल करंट है तो पॉजिटिव चार्ज इसमें बहेंगे, अगर इलेक्ट्रॉनिक करंट है तो नेगेटिव चार्ज बहेंगे। पर ये करंट जब वायर के अंदर बहता है तो काम हो सकता है, है ना, वो कुछ काम करके जा सकता है, जैसे मोटर को घुमा सकता है या बल्ब को जो है लाइट कर सकता है। करंट की जो यूनिट होती है, यानी कि कितने इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में वायर के एक हिस्से से निकल रहे हैं, एक क्रॉस सेक्शन से, एक सेक्शन से निकल रहे हैं, ये उस करंट का मापदंड है। जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उतना ज़्यादा करंट का प्रवाह है, यानी इतना सारा ज़्यादा काम हम कर पाएंगे। करंट की यूनिट जो होती है वो एम्पियर होती है। वो एसआई की जो है सिस्टम इंटरनेशनल जो हमने पहले पढ़ा था उसकी एक बेस यूनिट है। करंट का नाम जो एम्पियर है वो किसके ऊपर रखा है, वो आंद्रे मैरी एम्पियर एक फ्रेंच साइंटिस्ट हैं, उनके ऊपर रखा गया है। वो बहुत ही अच्छे साइंटिस्ट थे, वो बहुत ही प्रैक्टिकल थे, उन्होंने बहुत सारे प्रैक्टिकल इक्विपमेंट बनाए, जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेट सोलेनॉइड जिसे हम कहते हैं, वो उन्होंने बनाई। और उसके बाद टेलीग्राफ में भी जो प्रैक्टिकल टेलीग्राफ का इन्वेंशन हुआ उसमें भी बहुत सारी प्रैक्टिकल चीज़ें उन्होंने ठीक की। तीसरी चीज़ जो इलेक्ट्रिक सर्किट में जब करंट का प्रवाह होता है तो हमको देखने को मिलती है, तो क्या होगा, देखिए जब इलेक्ट्रॉन बह रहे हैं वायर में से, तो वायर ऐसा तो है नहीं कि खुला जो पाइप हो जिसमें से आराम से निकल जाए इलेक्ट्रॉन, ऐसा तो होगा नहीं। वायर के अंदर जो है दूसरी चीज़ें भी हैं, उसके अंदर जो है एटम्स हैं, न्यूक्लियस हैं, उनसे क्या होगा कि जब इलेक्ट्रॉन उसमें से बहते हैं तो वो अलग अलग चीज़ों से वायर के अंदर जो है छोटे छोटे दूसरे जो भी पार्टिकल हैं, जैसे कि एटम हो गए या कर्नल हो गए या मॉलिक्यूल न्यूक्लियस हो गए, उनसे टकराते हुए जाते हैं और आपस में भी टकराते हैं। चूँकि ये इलेक्ट्रॉन टकरा टकरा के जा रहे हैं, इनको सीधा जाने का रास्ता नहीं मिलता है, इनकी थोड़ी एनर्जी इस टकराने में हीट की तरह निकल जाती है। उसी चीज़ को हम रेजिस्टेंस कहते हैं। जो भी हम आसपास, हमारे आसपास कॉपर का वायर, अच्छे से अच्छा वायर आप जो भी हम देखते हैं नॉर्मल लाइफ में, सारी ही चीज़ों में जिसमें से हवा, जिसमें से बिजली निकलती है, वो किसी प्रकार का रेजिस्टेंस यानी कि उस बिजली को रोकने के लिए कुछ ना कुछ प्रयत्न ज़रूर करते हैं।
टंगस्टन जो कि इलेक्ट्रिक बल्ब में होता है, उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, ज़्यादा वो उसको रोकने की कोशिश करता है, इसलिए जो है उसमें ज़्यादा हीट जनरेट होती है और वो इतना गर्म हो जाता है कि वो रोशनी देने लगता है। तो टंगस्टन जो है उसका रेजिस्टेंस भी हाई होता है, उसका मेल्टिंग पॉइंट भी हाई होता है। जो कॉपर वायर हम नॉर्मल में हमारे इलेक्ट्रिक बिजली उसमें काम में लेते हैं सर्किट में, उनका रेजिस्टेंस कम होता है, उसमें थोड़ा सा जो है आराम से जो है इलेक्ट्रॉन निकल पाते हैं, पर रेजिस्टेंस फिर भी होता है। गोल्ड जो है वो बहुत ही अच्छा है, उसके अंदर रेजिस्टेंस बिल्कुल ही कम होता है। रेजिस्टेंस किसी चीज़ का जो है उसकी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है, उस मटेरियल की प्रॉपर्टी है, उसको हम ओम में नापते हैं। वो किसके ऊपर रखा गया है? वो जॉर्ज साइमन ओम के नाम पर रखा गया है, जर्मन फिजिसिस्ट।